और बॉलीवुड के मश्चूर गीतकार शैलिंद्र सिंग सोड़ी रायपूर पहुँचे और उन्होंने चतिस गड़ में बनने वाले फिल्मों आर्ट लिटरेचर को लेकर चर्चा की है रायपूर पहुचे शैली से खास बाच्चीत की स्वाराज समवाद्दाता स्वाती को अशिक निया हमारे साथ मशूहूर लिरसिस्ट उर्ता पंजाब जैसी खुपसूरत फिल्मों की गाने जो है वो आपने लिखे हैं इंडिकेट से जादा हो चुका है आपको सर क्या आप यहां पर आने के बाद इस फिल्म फेस्टिवल में क्या पाते हैं चातिसगर में आके हम चाहते हैं कि रायपूर चातिसगर से और भी युवा और लोग निकलें और फिल्म और साहित्य के लिए काफी कुछ करें किताबें लिखें फिल्में बनाएं एडिटिंग करें फिल्में डिरेक्ट करें तो एक तो यह है कि हम जैसे लोग जो अलड़ी कर रहे हैं यह काम तो उनसे उनको थोड़ा प्रचाहन मिलता है और हमें भी अच्छा लगता है कि हम नई पीडी क्या सोच रही है किस तरह का काम करना चाहती है उसके बारे में हमें भी पता चलता है और खुशी ही भी होती है कि हम आने वाली पीडी के लिए कुछ करें उनक से यह गिवन टेक है एक्छुली हमने कुछ लोगों से सीखा है समाज भी सीख रहे हैं, तो मैं चाहता हूँ कि चतिसगर से राइपुर से फिल्मे आए, नई फिल्मे आए, चाहिए वो छोटी हो, फीचर फिल्म्स हो, और इससे पुरे समाज के लिए बहुत अच्छी बात है और प्रुचाहन मिले सब को. शेली जी, आपको लगातार लिखते हैं, लगभग एक डिकेट से जाजा का समय हो चुका है, बहुत फैंटास्टिक गाने आपने दिये हैं, कौन सी इसी चीज़ है जो आपको मोटिवेट करती हैं इन चीज़ों के लिए? मुझे सच पूचिये तो समाज मेरे आसपास के लोग और उनके अनुभव और मेरे अपने जो परसनल अनुभव हैं, एक्सपिरिंसिज हैं, जीवन को लेके या अपने आसपास के बरिवेश्च को लेके वो मुझे मोटिवेट करते हैं और I hope की वो करते रहें और मैं और ग मैं बहुत अच्छा लगा यहां कि 36 गड में पली दफाए हूं, राइपुर्ड में पली दफाए हूं और यहां की संस्क्रिती, यहां के लोग बहुती ऑहां प्रेम करने वाले हैं, बड़े खुलूस से हमें मिलें, बड़े मुझे से मिलें। तो अच्छा लगता है, चुक्रिया करते हैं उनके और हम अभारी है राइपुर के चतिस गड़ के और हम चाते हैं कि इश्वर से हमारी प्रात्ना है कि असा होता रहे और भी अच्छे फेस्टिवल्स हो सहित्य बढ़ियास रिजन हो सहित्य का और फिल्में बने बस यही कामना है चलते चलते चतिस ग स्वाराज एक्सप्रेस के लिए राइपुर से